Welcome to math axis I C S E class ten chapter seven exercise seven point three exercise chapter seven exercise seven point three exercise seven point three में पिछले वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर थ्री का सॉल्यूशन बताया था। इसमें हम क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करेंगे, जिसमें हमें दे रखा गया है कि क्वेश्चन नंबर फोर में हमें दिया गया है कि इफ़, क्या दिया गया क्वेश्चन नंबर फोर में, if bracket P A plus Q B ratio P C plus Q D ratio, देखिए यहाँ पे साइन ऑफ प्रोपोर्शन दिया गया है, P A minus Q B bracket P C minus Q D minus Q D. Then हमें क्या करना है, हमें प्रूफ करना है, हमें प्रूफ करना है कि हमें क्या प्रूफ करना है, तो हमें प्रूव करना है कि prove that A B C D are in proportion. क्या बोला गया है कि prove that prove that A B C and D are in proportion, are in proportion. इसमें आपको साइन दे रखा है, मैंने आपको डिटेल में लिख दिया कि हमें किस में प्रूफ करना है, तो प्रपोर्शन में प्रूफ करना है। हमें प्रूफ करना है कि ए बी सी डी जो है वो किस में है, तो प्रपोर्शन में है। ठीक है, तो आइए अब इसको हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सॉल्यूशन इसमें हमें दिया गया है कि P A plus Q B and P C upon ratio Q D in proportion with P A minus Q B P C minus Q D. यानी इसको हम अगर ऐसे नोट कर सकते हैं, जानते हैं अगर आप प्रपोर्शन में दिया तो इसको हम फ्रैक्शन में लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा आपका P A plus Q B upon में P C plus Q D is equals to P A minus Q B upon में P C minus Q D. ठीक है, क्योंकि ये चारों चारों प्रपोर्शन में थे इसलिए हमने इनको क्या किया कि इनको हमने नोट कर लिया है फ्रैक्शन के फॉर्म में। ठीक है, अब बाई अल्टरनेटो, अगर देखिए यहाँ पे ए और बी, यहाँ भी क्या है ए और बी, तो by alternado by by अल्टरनेडो। तो अल्टरनेडो क्या होता है पहले आप जान लेते हैं कि अल्टरनेडो हम किसको कहते हैं। कि मानिए अगर कहीं पे दिया हो ए अपॉन बी और दिया हो सी अपॉन डी, ठीक है, तो अगर हम इनको आपस में चेंज करना है, ये बी और सी को अगर हम आपस में क्या करें इंटरचेंज कर दें, तो इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं अल्टरनेडो। क्या बोलते हैं? अल्टरनेडो। तो जब यहाँ पे हम अल्टरनेडो अप्लाई करेंगे तो ये क्या होंगे, ये दोनों P C plus Q D और P A minus Q B ये आपस में क्या हो जाएंगे, इंटरचेंज हो जाएंगे। यानी क्या हो जाएगा, जब इनको हम अल्टरनेडो अप्लाई करेंगे तो इसको हम क्या लिख पाएंगे, तो इसको हम लिख सकते हैं अब P A plus Q B upon, ये क्या होगा, ये वाला इसके नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा P A minus Q B equals to क्या हो जाएगा, तो ये P C plus Q D, P C plus Q D upon P C minus Q D, ठीक है। तो जब हमने कम अल्टरनेटिव अप्लाई किया तो हमारा जो फ्रैक्शन था, यानी कि जो हमारा रेशियो था, वो इस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है। Then अब हम क्या करेंगे, तो अब इसको हम आगे सॉल्व करने के लिए क्या कर लेंगे, तो इस पर हम अप्लाई करेंगे अब कंपोनेंडो एंड डिविडेंड। अब हम क्या करेंगे, देखिए अब यहाँ तक आपका आ आपका यहाँ तक आ, सक, आ चुका है, ठीक है। तो आगे अब हम जब इसको सिंप्लीफाई करना हो तो हम क्या करेंगे, अप्लाई यहाँ पे, तो यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे अब अब यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। क्या अप्लाई करेंगे, तो by by applying C and D, देखिए मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ सी एंड डी, यानी कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। तो कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो क्या होता है, आइए उसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। मैंने आपको पिछले पहले ही बता रखा है कि कंपोनेंडो डिविडेंडो का मतलब क्या होता है। मैंने कहीं पर हमें दे रखा है ए अपॉन बी और इक्वल टू में दे रखा है सी अपॉन डी। जब इस पर हम कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो अप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, तो ए प्लस बी अपॉन में A minus B is equal to में सी प्लस डी अपॉन में सी माइनस डी, यानी कि न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर अपॉन में न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर। तो जब देखिए जब ये सेम फार्मूला, इस सेम फार्मूले को हम इनके इन पे अप्लाई करेंगे, इन पे अप्लाई करेंगे, इन पे अप्लाई करेंगे, जब सेम फार्मूले को इस पे इन पे अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा पी ए, जब इस पर हम कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, तब इसको हम जब कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई करेंगे तो क्या लिख पाएंगे, इसको हम लिख पाएंगे P A plus Q B upon में P A minus Q B देखिए जब इस पर हम कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई करेंगे तो जब इसको हम क्या नोट कर पाएंगे, तो इसको हम नोट करेंगे P A plus Q B, यानी numerator plus denominator P A minus Q B upon में क्या हो जाएगा, तो न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर यानी कि P A plus Q B minus में P A minus Q B, ठीक है, is equals to. अब हमने जो चेंजेस इधर किए हैं सेम चेंज इस साइड भी हम अप्लाई करेंगे। तो पहले इसको मैं इरेज कर लेता हूँ कि आप इसको ऑलरेडी समझ चुके हैं कंपोनेंडो डिविडेंडो का मतलब होता क्या है, आप तो ऑलरेडी इसको जान चुके हैं, तो पहले इसको इरेज कर लिया जाए, ठीक है। तो यानी कि क्या हो जाएगा, जब यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे कंपोनेंडो, इस साइड में कंपोनेंडो डिविडेंड होती हो जाएगा P C plus Q D plus में P C minus Q D upon में आ जाएगा आपका ये P C plus Q D minus में ब्रैकेट और P C minus Q D, ठीक है। Then जब इनको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए आपका ये प्लस क्यू बी है, क्या है, तो प्लस क्यू बी और माइनस क्यू बी क्या हो जाएंगे आपस में कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पे प्लस क्यू डी और माइनस क्यू डी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो जब अगेन आगे सॉल्व करेंगे तो आपका न्यूमरेटर में क्या बचेगा, तो आगे हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो और न्यूमरेटर में आ जाएगा P A plus P A, क्या हो जाएगा, तो P A plus P A upon और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, जब इसको हम ब्रैकेट यहाँ से हटाएंगे तो क्या होगा, ये क्या हो जाएगा P A plus Q B minus P A और माइनस और माइनस मिलके क्या हो जाएंगे प्लस क्यू बी, ठीक है, is equals to क्या हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा आपका P C plus P C upon में क्या हो जाएगा, तो P C plus Q D minus P C plus Q D, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डिनोमिनेटर में भी आपके दो टर्म्स, ये ये आपका टर्म क्यू बी और पी ए और प्लस पी ए, दोनों का साइन डिफरेंट है, माइनस पी ए और ये प्लस पी ए, और यहाँ भी क्या है ये प्लस पी सी और माइनस पी सी, ये भी क्या होंगे आपस में कैंसिल हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे आपस में cancel, P A P A cancel, P C और पी सी कैंसिल, ठीक है। तो अब आपका बचा क्या है, अब अगेन जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ गया हमारा, अब बचे क्या, तो न्यूमरेटर में हो जाएगा P A plus P A मिलके टू पी ए अपॉन में Q B plus Q B मिलके हो जाएंगे नीचे two Q B is equals to में क्या आएगा, P C plus P C मिलके टू पी सी अपॉन में Q D plus Q D मिलके टू क्यू डी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या है, two P A two P A two Q D two Q D, दोनों तरफ क्या है, सेम है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। क्या होंगे आपस में, तो कैंसिल हो जाएंगे। तो इनको हम अगर कैंसिल कर लेते हैं दोनों तरफ से, इसको और इसको यहाँ से कैंसिल कर दें, इसको और इसको यहाँ से कैंसिल कर दें, तो बचा क्या आपका, बचता है A upon B is equals to C upon D. और हमें ये प्रूफ करना था कि किसमें है आपस में, प्रपोर्शन में। तो हमारा क्वेश्चन क्या हो गया, ये आपका प्रूव्ड हो गया। क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया। ठीक है, तो आइए अब इसे हम जान लेते हैं, एक बार दोबारा सॉल्यूशन को रिपीट कर लेते हैं। ठीक है, एक बार दोबारा सॉल्यूशन को हम रिपीट करेंगे स्टार्टिंग से। देखिए क्या था क्वेश्चन, हमें पूछा गया था कि if, question में क्या पूछा गया था कि if if P A plus Q B and P C plus Q D in are in proportion with P A minus Q B and P C minus Q D, हमें प्रूफ करना था कि प्रपोर्शन में किसमें है, ये प्रपोर्शन में ए बी सी डी। तो हमने पहले क्या अप्लाई किया, पहले अप्लाई किया इनमें कंपोनेंट अल्टरनेटिव। तो जब अल्टरनेटिव हम अप्लाई किए तो चेंज हो गया आपस में, ऐसे नोट हो गए। फिर हमने अप्लाई किया यहाँ पे कंपोनेंट एंड डिविडेंडो, then जब इन्होंने आगे इसको फर्दर सिंप्लीफाई किया तो हमें क्या मिला, A upon B is equal to C upon D. इसका लिंक आपको वीडियो के इसका इसके पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you. और ये रहा।